हेलो वाईश आज के वीडियो में बताने वाले हैं कि जुमारा Realme Howl 70pro phone है थो Realme Howl 70pro phone की settings पहे जाकर कैसे कर सकते हैं और कैसे अपने phone की settings पहे जाकर डाटा सेवर मोड को एनेबल कैसे कर सकते हैं और फॉन के डाटा को सेव कैसे कर पाएंगे रियल मी नार जो 70 प्रो फॉन की सैटिंग्स पे जाकर और कैसे अपने फॉन में डाटा सेवर मोड एनेबल कर सकते हैं रियल मी फॉन में तो बताने वाले की डाटा सेवर मोड एनेब हो रहें तो आपको Swipe करना है Swipe करती हो अपनो जाएंगे जिसमेंसे आपको जाना होगा कि जिसमेंसे आपको जाना होगा Settings पर click करती ही फ़ॉन की setting वह पनो जाएगे तो Data Saver mode को आप कैसे Save कर सकते हैं अपने phone में तो simply अब देख सकते हैं कि सब्सक्iles nucleic1 शो हैं तो आपको मुवाईल न हैडवक सेड़िक्स पर चले जाना है जहां से उसेज ऋक्तिज पर डाटी सेविंग ओफ सेविंग Zack ंजा जाता है जिसके यह डाटा सेवर अब कर सकते हैं ऑर इसका гром कर सकते हैं सिंपली बस आपको इसको अन करना और टान ऑन करदेना जिससे आपके फोन में डाटा सेवर मोड आपके फोन पे आन हो जाएगा जिससे मवाइल डाटा बगारा को आप सेव कर सकते अपने फोन में जब आप इसका यूज करते हैं तो इसका यूज करके भी डाटा सेवर मोड क को एनेबल कर सकते हैं और मोईल डाटा को सेज metropolitan से डाटा सेबर मोड ईनेबल कर सकते हैं रियालमी नार्चो सैवेंटी प्रोट फोन में यह सब्सक्राइब करें और साट में वीठीच से लेडियो आइकन द्वाने ना भूलें थेंक यू नेक्स्ट वीडियो के लिए अन्तिजार करें